हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो आज हम इस वीडियो में back neck design बनाना सीखेंगे। तो यहाँ पर टोटल लेंथ ली है हमने साढ़े चौदह इंची और साढ़े तेरह का हमारा बनकर तैयार होगा। और यहाँ से शोल्डर लिए है हमने साढ़े पाँच इंची और यहाँ से देखिए आर्म होल्स लिए हैं हमने साढ़े पाँच इंची। यहाँ से चेस्ट का फोर पार्ट लिया है आठ इंची और दो इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। अब यहाँ से देखिए कमर का फोर पार्ट लिया है सात इंची और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए और वन इंच लिया है प्लेट्स के लिए। अब मेन फैब्रिक को हटा देंगे और अस्तर वाले फैब्रिक पर नेक की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से इसकी जो चौड़ाई है वो ले रहे हैं हम टू पॉइंट फाइव इंची और लेंथ ले रहे हैं दस इंची। इसके बाद देखिए यहाँ से इस तरीके से बॉक्स टाइप का बना लेंगे और नेक इस तरीके का शेप बनाएंगे हम। इस तरीके का शेप बनाने के बाद देखिए यहाँ से हमें कटिंग करनी है, जहाँ से हमने मार्क किया था वहाँ से कट हमने कर लिया है नेक को। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हम इस तरीके से ओपन करेंगे। अब जो हमने मेन फैब्रिक को कट किया था उसको रखेंगे ऊपर से और फ्रंट वाले साइड को हमें अंदर की साइड रखना है। और यहाँ से देखिए आधा इंच जगह छोड़ते हुए हम सारे हिस्से में सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें जो हमारा गले वाला पार्ट है उसको भी हमें इसी तरीके से सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ से भी हमें सिलाई को डालकर देखिए हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए गले वाले पार्ट को हम कट कर देंगे इस तरीके से। तो हमने इस तरीके से देखिए गले को भी कट कर लिया है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमें इसमें छोटे छोटे से कट लगाना है। देखिए जहाँ तक हमारी सिलाई है वहाँ तक ही हमें कट लगाना है। याद रखें हमारी कट सिलाई कट नहीं होना चाहिए। और इस तरीके से हमने सारे हिस्से में छोटे छोटे से कट को कंप्लीट कर लिया है लगाकर। अब इसके बाद देखिए हम इस तरीके से इसको सीधा करेंगे तो इसके पार्ट को अच्छी तरीके से निकाल लेंगे और गले वाले हिस्से को भी अच्छी तरीके से निकाल कर कंप्लीट कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे आर्म होल्स हैं तो यहाँ पर सिलाई को डाल लेंगे हम दोनों को बराबर करके और दोनों साइड हमें इसी तरीके से सिलाई को डालना है आर्म होल्स की साइड। अब इसके बाद देखिए हमारा जो गले वाला पार्ट है उसको भी हमें यहाँ पर सिलाई को डालना है इस तरीके से। तो इसकी एक नोक वाले हिस्से पर हम किनारे पर सारे हिस्से में सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए तो देखिए हमने सारे हिस्से में सिलाई को अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमने ये पट्टी ली है और इसकी जो चौड़ाई है वो वन इंच रखना है हमें। और सीधे वाले पार्ट से हमें इस तरीके से फोल्ड करते हुए सारे हिस्से में सिलाई को डालकर कंप्लीट कर लेंगे। तो इसके लिए हमें डोरी बनाना है। तो डोरी को हम इसी तरीके से बनाएंगे। देखिए अब इस सिलाई को डालने के बाद देखिए हमें वन साइड यहाँ पर टक करना है। इस तरीके से टक को अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए हमें अंदर की साइड सुई को डालना है और इस तरीके से डालते हुए सारे हिस्से में कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने सारे हिस्से में अच्छी तरीके से धागे को निकाल लिया है और इस तरीके से डोरी को भी हम निकाल कर कंप्लीट कर लेंगे। तो सारे हिस्से में कंप्लीट हम डोरी को बनाकर रेडी कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें दो दो इंची डोरी को कट करना है इस तरीके से। तो यहाँ पर लगभग इसी तरीके से हम फिफ्टीन डोरी कट कर लेंगे छोटी छोटी सी। अगर आपकी कम पड़ती हैं डोरी तो आप दोबारा बना सकते हैं इसी तरीके से। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हम कट कर लेंगे डोरी को। तो देखिए हमने यहाँ पर इस तरीके से सभी पीसेस को कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए हमारा जो नेक है वहाँ पर हमें इस तरीके से रेडी करना है इनको लगाकर। तो आप इस तरीके से फोल्ड करके इनको लगाएं। देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे और देखिए यहाँ से सिलाई को अच्छी तरीके से डालते हुए कंप्लीट कर लेंगे सारे हिस्से में। देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए कर लेना है हमें सारे हिस्से में कंप्लीट। हमारी डोरी अच्छी तरीके से टक हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे हिस्से में डोरी को लगा कर कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें प्लेट डालना है बैक वाले पार्ट में इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए आधा इंच दबाते हुए इस तरीके से हम बैक पार्ट में प्लेट को डालकर कंप्लीट कर लेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरीके से प्लेट को डालेंगे। तो देखिए अब इसके बाद हमें यहाँ पर गो लेस को लगाएंगे इसके ऊपर से इसका लुक और बढ़ाने के लिए।
तो इस तरीके से हम सारे हिस्से में गोटे को लगाकर भी कंप्लीट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए हमने सारे हिस्से में लेस को लगाकर कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें इस तरीके से नीचे वाली साइड भी गोटे को लगाना है। आप डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो आप डिज़ाइन भी बना सकते हैं डोरी वाला। और यहाँ पर हम सिंपल लेस लगा रहे हैं बैक साइड में। तो इस तरीके से देखिए हमने सारे हिस्से में गोटे को लगाकर अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें इसमें डिज़ाइन के लिए मोती लगाएंगे। तो ये हमने मोती लिए हैं और वन साइड से धागे को उठा कर लेना है। फिर उसके बाद देखिए सेंटर वाले हिस्से में मोती को अटैच करना है। तो आप सारे हिस्से में इसी तरीके से मोतियों को लगाएं। सेंटर वाले हिस्से में देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हम कंप्लीट कर लेंगे मोतियों को लगाकर सारे हिस्से में। फ्रेंड्स, अगर आपको और भी इसी तरीके की डिज़ाइन देखना है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकती हैं। तो देखिए बाकी सारे हिस्से में भी हमने मोतियों को इसी तरीके से अटैच कर लिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम इसमें डोरी भी बनाई है हमने इसी तरीके की लटकन। तो आप इसी की मैचिंग के इस तरीके से लटकन बना लें। अगर आपको इसकी वीडियो देखना है तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी है, आप वहाँ पर जाके भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमारा जो डिज़ाइन है वो बनकर एकदम रेडी हो गया है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये back neck design की वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.